Hello everyone, welcome to my youtube channel Kiran Siu Cutting and Stitching आज मैं आपको यहां पर स्टेट सलवार की कप्टिन बताऊंगी यहां पर मैंने यह मॉडल में 2 मीटर का कप्डा लिया है इसे आप 2 मीटर का कप्डा समझें और इसमें इसकी तरीके से हमें सारे पार्ट को लेना हमें दिखा रही है अर्ज होता है हमारा जो हमें उंगली से दिखा रही थी यह 41, 42, 43, 44 इसकी चुड़ाई में यह आते हैं तो उन पर भी कटिंग थोड़ा अपचेंज होता जाता है लेकिन ज्यादा तर से 42 साइज में आते हैं जो हमारे सलवार और यह पेजामे की कपड़े आते हैं तो देखिए यहां पर मैं यह साइड में मैं किस तरीके से कुंदा वाला पार्ट लूँगी अब यहां पर मान लेते हैं कि किसी की लंबाई हमें 38 पर तयार करनी है जिसमें की प्लस 3 इंच एड कर लेंगे जो क इत्री आयेक्ते हैं आठ माइनस करेंगे तो जो आएगी वह हमारी कि लेंद्ध हो अब जो द Trevor his T अलडर से जो में तरह में वह मैं बता दिया है इस तरीके से और मौहरा आला साइड जagan दोनों पैरों के लिए तो यह सिव्तरीके से निकालना एक लाइक को जले मेटें लाइक बूसी निएखी और इससी तरिक्टेम, लिएक। कर दो भीस के बश्General कराईक जब में के मिन वीडियो को लाइक करें तो आपको इस तरिक loro करें में पीड़के करें तो और कमेंट करके जरूर बताइए कि मेरा वीडियो आपको कैसा लग रहा है देखिए इस तरीके से मैंने इसको कट कर दिया है यहां से कट करके दोनों साइड के मेरे एक कुंदे हो गए अब मुझे इसे कली निकालनी है तो यह जो बाकी पोशन होता है कली और बिल्ट के लिए होता है तो इधर पहले हमें सबसे पहले कली लेनी होगी कपड़ा लेना बहुत में होता है कि आपको किस तरीके से कहां से क्या निकालना है जब आप यह समझ लेंगे तो आपको किसी भी कपड़े में कटिंग करने में नितिकत नहीं होगी जैसे कि बटी अला सलवार हो या कोई भी घेर वाले सलवार होते हैं इसको भी आप आसानी से काड़ सकते हैं तो यह देखिए मैंने आप फिर फोल्ड कर लिया है उतनी ही हमें चाहिए क्योंकि साइड में कलिया उतने ही लंबाई पर जुडेंगी तो यह हमारी लेंथ है इसको मैंने रख लिया चाहे इसको रखिये चाहे ऐसे इंची टेप से ना पिये और उसके बाद प्लस हमारा यह हम ले रहे हैं जो हीप का आधा हीसा बचा हुआ है दस तो हमने आसन में अठारा इंच लिया था जिसमें की आठ इंच का बेल्ट निगाला है तो दस बचता है कपड़ा कितना है उसे हिसाब से आप रख सकते हैं यदि आपके पास धाई मिटर कपड़ा है तो आप इसका घेरा और बढ़ाना चाहते हैं तो यह देखे यहां से कट करके अब मुझे इस तरीके से इसको निकाल देना है यहाँ पर मैं कट कर दी हूँ और इसके बाद वो हम परतित, कासा करें तो मुझे बढ़ा है किस तरीके कपड़े की कटीन में कपड़े को लेना है अब कर देखे त STUD कर देखेंगी और इसी तरीक RC वाले पार्ट रखकर के दिखाऊंगी यह तहीं से जोड़ा भी जाता है यह की हो पर रेकर कर रहा हूं और इसके बाद यह हमारे साइड में ही आते हैं इस तरीके से हमने इसको साइड में लगा दिया यह देखिए और यह साइड में इस तरीके से ही जोड़े जाएंगे इस तरीके से हमें फुल के भी मैं दिखा दे रही हूं यह देखिए और इसको इसी तरीके से पकड़ते वाधा हिंच करके द चोर भी सब्सक्राइब युझा शाओं जो और भी एक मीज़ने चांगे थी पर आप देखे लिया है कि अब हमें भीट किलियों के लिए देगी है यह हमारा 42 पर बिल्ट होगा, तो नाप के हिसाब के से हिप आपका कितना है, उस हिसाब से उसमें 5-6 इंच, 6 इंच कम से कम एक्स्टा रख लेते हैं हिप में, और यह हमारा फिर डबल फुल्ड पर हो जाएगा, तो मान लिजी आपका हिप यदि 36 है, 37 है तो उसमें 5 इंच प इसमें हमारा मारजन भी है, अब इस तरीके से यहां पर लगा देंगे, और इस अलवार को इस पर प्लेटे देते हुए, अरजेस्ट कर देंगे, और नीचे वाले पार्ट के लिए, हमारा जो मोहरी में लगता है, वो तीन इंच उडाई में, और इसकी जितनी भी लेंद हो अब मैं इसकी यहां पर, यहां पर सिलकर भी दिखा दे रही हूँ, यह देखिए, थैंक्यू फॉर वाचिंग